नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं Railway NTPC एग्जाम 2020-21 की ऑल 125 पारी में पूछे गए डीआरडीओ यानी defence research and development organisation से संबंधित टोटल 15 क्वेश्चंस। वीडियो के अंत में ये भी देखेंगे जो ये सवाल एनटीपीसी में पूछे गए हैं इन पर आधारित डीआरडीओ से संबंधित क्या एक्स्ट्रा फैक्ट है, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना। इसकी pdf फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये सभी इंपॉर्टेंट सवाल कवर करें उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, चाहे एसएससी कर रहे हो, रेलवे, डिफेंस या फिर किसी other state level government exams की, आपकी तैयारी को परखने के लिए ऑल इंडिया में एग्जाम से पहले ही पता चल जाए क्या रैंक आ रही है। और इसके लिए क्या चाहिए आपको प्रैक्टिस, जहां से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, कम समय में आप ज़्यादा सवाल अटेम्प्ट कर सकते हो। प्रैक्टिस के लिए डेली एक मॉक टेस्ट लगेगा। मॉक टेस्ट के लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म टेस्ट बुक है, इसलिए है क्योंकि यहाँ पर सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर एक ही पास के अंतर्गत मिल रहे हैं। सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आप दे सकते हो, जैसे कि आप एसएससी कर रहे हो, साथ साथ पैरेलल में रेलवे की कर रहे हो या किसी अदर स्टेट लेवल एग्जाम की कर रहे हो, तो सभी के मॉक टेस्ट एक ही पास में। इसमें भी यदि आप टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करते हो तो एक्स्ट्रा आपको दस परसेंटेज का डिस्काउंट मिलने वाला। आप देख सकते हो एग्जाम में जो पैटर्न और डैशबोर्ड देखने को मिलता है उसी प्रकार से यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हो। और सारे एग्जाम जहाँ पर आपके रेलवे के हो गए, जो आरआरबी है, इस प्रकार से आप देख सकते हो, बैंकिंग वगैरह के, एसएससी के हो गए, स्टेट लेवल हो गए। तो ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से क्लिक करके ये टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं डीआरडीओ से संबंधित एनटीपीसी एग्जाम में कौन से सवाल पूछे गए और इन पर आधारित क्या अन्य एक्स्ट्रा फैक्ट है जो आने वाले एग्जाम में काम आएगा आपके। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ अट्ठावन में। डीआरडीओ ने defence research and development organisation की स्थापना 1958, उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई है। डीआरडीओ का मुख्यालय डीआरडीओ भवन न्यू दिल्ली में है। किस मंत्रालय के अधीन है? Ministry of defence, ministry of defence यानी रक्षा मंत्रालय के अधीन है। डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? जो आगे सवाल ये पूछा गया है कि who joined the chairman of DRDO in twenty eighteen, तो 2018 में डीआरडीओ के चेयरमैन पद पर कौन नियुक्त हुए हैं? जी सतीश रेड्डी हुए हैं डीआरडीओ के चेयरमैन पद पर नियुक्त। डीआरडीओ के द्वारा विकसित रॉकेट लॉन्चर कौन सा है? तो डीआरडीओ के द्वारा विकसित जो रॉकेट लॉन्चर, इसका नाम है पिनाक है। पिनाक एक प्रकार का मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है जो कि भारतीय सेना के लिए ये डीआरडीओ ने विकसित किया है। डीआरडीओ के द्वारा विकसित किस रोबोट का मुख्य उपयोग है? वो खतरनाक वस्तु जैसे कि बॉम्ब वगैरह है ना, इनको खोजने और नष्ट करने के लिए किया गया है। तो ये जो एक डीआरडीओ के द्वारा रोबोट को विकसित किया गया है, ये रोबोट है, इसका उपयोग है खतरनाक वस्तुओं को नष्ट करने के लिए किया जाएगा। तो इस रोबोट का नाम है दक्ष रोबोट। क्या है? दक्ष रोबोट। इसको डेवलप किया है डीआरडीओ ने। डीआरडीओ जिसके बारे में बता चुका हूँ, उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापना हो चुकी है। अगला सवाल देखिएगा, काली जो एक इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेटर है, काली क्या है? इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेटर है, ये किसके द्वारा विकसित किया गया है? काली को डीआरडीओ ने और साथ ही साथ संयुक्त रूप से बीएआरसी यानी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने विकसित किया है। काली में भी अलग अलग एडिशन जैसे कि काली 80, काली 200, काली 1000, काली 5000, काली 10000 आपको पूछा जा सकता है, एनटीपीसी एग्जाम में पूछा भी गया है। निम्नलिखित में से कौन सा काली का वर्जन नहीं है, तो ये सभी वर्जन वैलिड है। देखिएगा अगला सवाल यहाँ पर सवाल नंबर छः, 15 अप्रैल 2019 में भारत ने किस सबसोनिक क्रूज मिसाइल को लॉन्च किया है? ये सवाल इसलिए लिया है क्योंकि इस जो सबसोनिक क्रूज मिसाइल का नाम निर्भय है, निर्भय के मैन्युफैक्चर कौन है? DRDO and Tata Motors Limited है। निर्भय की जो ऑपरेशनल रेंज है, मार्क क्षमता वो 1000 किलोमीटर है। ये एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है, 2019 में इसको लॉन्च किया गया है। अगला सवाल देखिएगा, डीआरडीओ के द्वारा विकसित एयर टू एयर मिसाइल कौन सी है? तो अस्त्र मिसाइल है जो डीआरडीओ के द्वारा विकसित है। ये सतह से सॉरी हवा से हवा में मार करती है, अस्त्र मिसाइल है जो कि भारत की प्रथम, भारत में ही निर्मित, भारत के द्वारा विकसित है, एयर टू एयर मिसाइल है जो भारत की प्रथम अस्त्र मिसाइल है जो कि डीआरडीओ के द्वारा विकसित है। मई 2019 में किसके द्वारा राजस्थान के पोखरण सुखोई लड़ाकू जेट से 500 किलोग्राम वर्ग का एक गाइडेड बम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? तो ये किसके द्वारा परीक्षण किया गया है? जो राजस्थान के पोखरण में हुआ है, एक गाइडेड बम का सफलतापूर्वक परीक्षण है जो सुखोई लड़ाकू जेट है इसके द्वारा 500 किलोग्राम का बम था, डीआरडीओ के द्वारा ये परीक्षण किया गया है। इससे पहले जुलाई 2019 में डीआरडीओ के द्वारा विकसित जो तीसरी पीढ़ी की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल जिसका नाम नाग है, तो ये जो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल नाग का भी सफलतापूर्वक परीक्षण किया था डीआरडीओ ने जुलाई 2019 में। इसके अलावा जो अंतिम परीक्षण जो डीआरडीओ के द्वारा नाग एंटी गाइडेड मिसाइल का किया गया था वो अक्टूबर 2020 में किया गया था। कौन सी मिसाइल भारत और रशिया दोनों ने संयुक्त रूप से विकसित की है और उसका नाम है दो नदियों के नाम, जो भारत की ब्रह्मपुत्र रशिया की मॉस्को यानी ब्रह्मोस, ये इस मिसाइल का नाम है। भारत और रशिया ने संयुक्त रूप से इसको विकसित किया है। ये इसलिए सवाल ले लिया क्योंकि भारत में ये डीआरडीओ के द्वारा विकसित की गई है और रशिया के द्वारा जो एनपीओ मशीनो एस्टोनिया है इसके द्वारा, इन दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से है ये जो मिसाइल है जिसका नाम ब्रह्मोस है। अगला सवाल देखिएगा, पृथ्वी टू मिसाइल के बारे में सत्य कथन किया है। तो पृथ्वी टू है, ये निर्माता कौन है इसके? डीआरडीओ और भारत डायनेमिक लिमिटेड है। ये जमीन से यानी सरफेस से सरफेस में मार करने वाली मिसाइल हो जाएगी। स्वदेश निर्मित यानी भारत में ये निर्मित है, डीआरडीओ के द्वारा विकसित है। पृथ्वी टू मिसाइल है और पृथ्वी टू को 2004 में सॉरी पृथ्वी टू दो उन्नीस सौ छियानवे में ये विकसित हुई थी, लॉन्च हुई थी। पृथ्वी थ्री दो हज़ार चार में हुई थी। पृथ्वी टू की जो ऑपरेशन क्षमता है वो कितनी है? वो है 250 से 350 किलोमीटर है। पृथ्वी थ्री की 350 से 600 किलोमीटर। अगला सवाल देखिएगा, बलस्य मूलम विज्ञानम किसका आदर्श वाक्य है? बलस्य मूलम विज्ञानम है, ये डीआरडीओ का आदर्श वाक्य है। और मैं आपको बताऊं इंपॉर्टेंट फैक्ट कि जो इसरो का मोटो है वो क्या है? इसरो का है space technology in the service of mankind है। तो मैनकाइंड जो मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी है, space technology in the service of mankind, ये इसरो का मोटा है। और जो बलस्य मूलम विज्ञानम है ये किसका मोटो हो जाएगा? ये डीआरडीओ का मोटो है, DRDO defence research and development organisation. अगला सवाल, डीआरडीओ के द्वारा विकसित एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल कौन सी? नाग मिसाइल है। डीआरडीओ के द्वारा विकसित ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। जुलाई 2019 में इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जो इसरो है, इसरो ने फरवरी 2021 में हिंद महासागर क्षेत्र में सैन्य और मर्चेंट नेवी के जहाज़ों की गतिविधियों की निगरानी के लिए डीआरडीओ के द्वारा विकसित कौन सा उपग्रह प्रक्षेपित किया है? तो ये डीआरडीओ के द्वारा विकसित उपग्रह जो कि फरवरी में इसरो के द्वारा प्रक्षेपित किया गया है, जिसका उपयोग हिंद महासागर क्षेत्र में सैन्य और मर्चेंट नेवी के जहाज़ों की गतिविधियों को ट्रैक करने के लिए किया जाएगा। तो आपको पूछा है कौन सा उपग्रह है ये प्रक्षेपित हुआ है, तो सिंधु नेत्र, इस उपग्रह को P S L V C fifty one के जरिए प्रक्षेपित किया है, सिंधु नेत्र इसका नाम हो जाएगा। अगला सवाल, अंतिम सवाल देखिएगा, डीआरडीओ के अग्नि सुरक्षा परीक्षण के लिए कौशल विकास केंद्र का उद्घाटन 22 फरवरी 2021 को कहां पर किया गया है? तो डीआरडीओ के अग्नि सुरक्षा परीक्षण के लिए जो कौशल विकास केंद्र है इसका उद्घाटन फरवरी 2021 में कहां पर हुआ है? तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ये वर्चुअल रूप से उत्तर प्रदेश के पिलखुआ में, कहां पर? उत्तर प्रदेश के पिलखुआ, आपको याद में रखना है। अब देखिए डीआरडीओ से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जान लेते हैं। डीआरडीओ है जो एक एजेंसी है, किसके अंतर्गत ये काम करती है? Department of defence research and development ministry है। मिनिस्ट्री ऊपर मैं बता चुका हूँ, डिफेंस मिनिस्ट्री है, इसके अंतर्गत है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। और डीआरडीओ है, इसका जो पहला प्रोजेक्ट है, DRDO started its first major project, आपको पूछ रहे डीआरडीओ का पहला मेजर प्रोजेक्ट कौन सा है, तो ये है सरफेस टू एयर मिसाइल है, जिस प्रोजेक्ट का नाम था इंडिगो प्रोजेक्ट है, 1960 में ये आया था। तो surface to air missile SAM के लिए ये इंडिगो प्रोजेक्ट डीआरडीओ का पहला मेजर प्रोजेक्ट है। और डीआरडीओ की टोटल कितनी लेबोरेटरीज हैं, तो बावन प्रयोगशालाएं हैं, जिसमें से प्रमुख संस्थाएं जो डीआरडीओ की कहाँ पर हैं, जहाँ से एग्जाम में सवाल पूछे जा सकते हैं, तो ये सभी डीआरडीओ की जो इंस्टीट्यूट है कहाँ पर है, तो advance numerical research and analysis group है हैदराबाद में, एडवांस सिस्टम लेबोरेटरी हैदराबाद में, ये भी aerial delivery research and development जो इंस्टेब्लिशमेंट है ये आगरा में है, एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट बेंगलुरु में, और बात करूं armaments research and development establishment ये पुणे में है, सेंटर फॉर एयरबोर्न सिस्टम ये बेंगलुरु में है। बात करूं जो डीआरडीओ की centre for artificial intelligence and robotics है ये भी बेंगलुरु में है। Centre for fire explosive and environment safety है, इंपॉर्टेंट है, दिल्ली में। Combat vehicle research and development establishment ये चेन्नई में है। डिफेंस फूड रिसर्च लेबोरेटरी ये मैसूर में। टर्मिनल बैलिस्टिक रिसर्च लेबोरेटरी ये कहाँ पर, ये है चंडीगढ़ में। तो ये डीआरडीओ के कुछ प्रमुख इंस्टीट्यूट कहाँ पर हैं ये आप इसको पता होना चाहिए, लोकेशन आपको। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर क्लिक कर देना। धन्यवाद।